नमस्कार दमासान.com में आपका स्वागत है मैं हूं के इश्थिवारी और इस वक्त हम बात करना है अंतरीम बजट पर मेरे साथ मौझूद है वरिष्ट चार्टर अकाउंटेंड कर विशेशक्य किर्थिकुमार जोशी जी आपका स्वागत है बजट को करके इसाफ से कैसे देख सकते हैं इंटरिम बजट था एक्सपेक्टेशन की बात करें तो वित्तमंत्र जी ने जिस तरीके से बजट को स्टार्ट किया और कहा कि 5 लाक रुपे तक की आय कर्मुक्त होगी वास्तों में वहाँ पर इक पैंच है व तो हम इस तरीके से कह सकते हैं कि यदि आपका आय क्पांच लाक रुपे तक है तो ही आपको कर्मुक्ति मिलेगी अगर आपकी आय पांच लाक से बढ़के पांच लाक एक्सो रुपे भी हो गई तो हो सकता है कि आपको बारह हजार से जञ़ादा का टेक्स देना तो केवल और केवल जिनकी इंकम पांच लाग से कम है केवल उन्हीं वेक्तियों के लिए देखा जाए तो इस टेक्स का benefit मिलना है और दूसरी बात अगर हम करें तो return filing तो आपको फिर भी करना है इंकम टेक्स return वित्यमंत्र जी ने जब अपना उद्बोशन दिया था उस समय उन्हों ने कहा था कि हम TTS की सीमा को बढ़ा रहे हैं 194A में और उसे बढ़ा कर 10,000 से 40,000 कर रहे हैं ताकि ऐसे वेक्ति जिसे refund लेने के लिए जाना पड़ता है उसे return फाइल ना करना पड़े परन्तु यहां पर अगर आपकी इंकम 2,000,000 से अधिक है 5,000,000 से कम है तो भी आपको return फाइल करना पड़ेगा इसके लिए कहीं कोई प्रावधान नहीं किये गए कि आपको return फाइल करने के आफशक्ता नहीं है हाँ कुछ एक exemptions और अच्छे दिये गए जैसे capital gain के case में यह कहा गया कि अगर आपका किसी संपत्ति को बेचने से कुई पुझी अतलाव होता है और दो करोड तक का पुझी अतलाव है तो वहां पर आपके पास एक सुविदा है कि आप दो मकान खरीच सकते हैं पहले के वर आप एक मकान खरीच सकते थे पर आप यहां पर दो मकान खरीच सकते हैं बहुत सी बार यह सामान्य समस्या रहती है करदाता के साथ कि वह चाहता है कि उसके माता-पिता के लिए या उस उसके पास एक अत्रिक मकान हो और वो इस restriction के कारण दूसरा मकान नहीं ले पाता था, यह एक चुट अच्छी है, दूसरा अगर आपके पास एक सेधिक मकान है, दो मकान अगर आपके पास हैं, तो दूसरे मकान की income आपको यह मांते लिए उस पर कर देना पड़ता था जैसे उसे उसे किराय पर उठा रखा है चाहे आपने उसे किराय पर उठा रखा है या नहीं उठा रखा है तो गहीं न कहीं यह दो तीन exemptions जो दिये गए यह सवागत यूग्य हैं? कुल मिला कर, इंटरिन बजट में इस ज़्यादा दापिक्षाइद की जाना नोट बंदी और GST के फाइदे उन्होंने गिलाए उससे हुने आ लिया है टेक्स मढ़ने वालों की संक्या मढ़ने की बाद भी उन्होंने की तो वाकई नोट बंदी और GST फाइदे का लागा है निश्चित रूप से GST की अगर हम बात करें तो मंतली टेक्स कलेक्शन जो है उन्होंने ये भी कहा था कि 90,000 करोड रुपीस जो है वो मंतली टेक्स कलेक्शन का फिगर अभी तक आ रहा है एवरेज मंतली और जन्वरी में उससे उपर जाने के संभावना है GST तो निश्चित रूप से कही न कहीं देखा जाए तो एकोनोमी में बूस्ट लेकर आ रहा है क्योंकि कैस्केडिग इफेक्ट, टैक्स ओम टैक्स और इन सब चीजों को अगर हम ध्यान रखते है तो कहीं न कहीं इंफलेशन को कंट्रोल किया गया है और शायद यहीं वजह रही कि हमारे यहां पर इंफलेशन रेट जो है वो कंट्रोल में रही और उसका बेनिफिट एंड यूजर तक पासान हुआ नोट बंदी की जहां तक बात करें हम तो नोट बंदी के असेस्मेंट अब आना स्टार्ट हुए है और काफी लोगों ने उस समय जिन लोगों ने बैंक में पैसा डिपॉजिट किया उन्होंने उस समय इंकम टेक्स रिटर्न भरे और अगर हम इंदौर की बात करें तो हमारे शहर में आयकर विभाब का एक उपलब्दी यह मानी जाएगी की सरवाधिक टेक्सपेयर जो बढ़े वोन बाध शेहर में बढ़े का शेहर का स्थान फ्रत्राइब रहर एक्रीथ वर शारिक्स रात शे तरीफ से जी एस टी से और नोट बंदी से जो है तक सोचा जा रहा था कि दिया जाएगा तो वैसा उन्होंने किया भी कि सक्सेस हो पाती है और किस तरीके से इसकी रूप रेखा बनती है कि आज उन्हें ने कहा कि हम देंगे उसे डिसेंबर 2018 से फर्स डिसेंबर 2018 से लेकिन उसके लिए कुछ बेसिक अभी प्रिप्रेशन गवर्मेंट की करना बाकी है उन सभी अकांट शोल्डर उनके अकांट की इनकी डिटेल्स होना उनकी लेंड के रिकॉर्ड्स होना तो यह सारी चीजें गवर्मेंट को मेरे खाल से एक अथरित करने में टाइम लगेगा एक वीशेशर्गे के नाते आप इस बजट को कैसा देखने एक शब्द में अगर गाये ते बजट कैसा है चुनाओं के लिए अगर आप मार्क्स की बात करेंगे तो इंटरिम बजट था करने के लिए बहुत जादा नहीं था परन्तु फिर भी जन्रेल पब्लिक के एक्स्पेक्टेशन की बात करें तो दस में से साथ मार्क्स दिये जाना चाहिए आपका शुक्रिया थैंक यूश्कार दोस्तों अग अगर आपने अभी तक हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साइड में बैल आइकन को जरूर दबाएं जिससे घमासान से जोड़ी हर ताजा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे